नमस्कार दोस्तों, मैं सोनू सिंह और आप लोग देख रहे हैं डी एस4 News। मैं आज फिर से एक ऐसी खबर लेकर के आया हूं जो आपको वाकई में सोचने पे मजबूर कर देगी कि हम कहां से कहां तक पहुंच चुके हैं, और ये भी सोचने में मजबूर कर देगी कि हम वाकई में आज के समय में क्या सोचते हैं। दरअसल मैं बात करना चाह रहा हूं उस जावेद सब्जी वाले की, अ, जिसने अपने परिवार की और इस कोरोना जैसी महामारी के बीच अपने बच्चों का पालन पोषण करने के लिए शायद उसने अपना नाम जावेद से बदलकर संजय रख लिया, जिसके चलते वो अपना काम कर सके और अपने परिवार का पालन पोषण कर सके। और ठीक इसी से खबर से रिलेटेड में एक खबर ये भी बताना चाहूँगा, एनडीटीवी के मुताबिक एक खबर ऐसी भी आई है कि दिल्ली में किसी कॉलोनी के अंदर में एक व्यक्ति से आधार कार्ड मांगा गया, यानी कि सब्जी वाले से आधार कार्ड मांगा गया, और जब सब्जी वाले ने अपना आधार कार्ड देने से मना कर दिया और उसने अपनी कोई पहचान नहीं बता पाई, उसको लेकर के गली के लोगों ने उसे बाहर निकाल दिया और कहते हुए ये कहा कि जब तक तू अपना पहचान पत्र या फिर अपना आधार कार्ड नहीं लेकर के आएगा, तुझे इस गली में सब्जी बेचने नहीं दिया जाएगा। तो सोच है मेरी उस पत्रकारिता को लेकर के जो आज के समय में लगातार इस कोरोना जैसी महामारी के बीच में लगातार ऐसी भयावह स्थिति को पैदा कर रहा है ये इलेक्ट्रॉनिक media, और ऐसे पत्रकार जो लगातार हिंदू मुस्लिम का कार्ड खेलते हुए नजर आ रहा है, जो कि आज के समय में आप सभी के समक्ष देखने को मिल रहा है। तो एक तरफ हम देख सकते हैं कि जावेद की, की जो सब्जी बेचने वाले की, वहीं दिल्ली में जो हुआ उसको लेकर के, और तीसरी खबर मैं आपको बताना चाहूँगा कि बुलंदशहर के अंदर जितने भी ठेली पर सब्जी बेचने वाले हैं उनके ठेलियों पे भगवा झंडा लगा दिया गया है। जी ठीक सुना आपने, सब्जी के ऊपर भगवा झंडा लहरा देना किस हद तक चला जाता है, आप, आपको अपने आप में सोचने पे मजबूर कर देगा कि जिस तरीके से आज के दौरान में जो टीवी इलेक्ट्रॉनिक media है वो जो रंग रूप देने की कोशिश कर रही थी, वाकई में वो अपने मंसूबों पर खरे उतरते हुए सामने आ रही है और ऐसा ही स्थिति हर जगह देखने को मिल रहा है। दरअसल जावेद की मैं बात करना चाह रहा हूं। जावेद एक नाम से पता चल जा रहा है कि वो एक मुस्लिम कम्युनिटी से बिलोंग करता है, लेकिन जब उसने अपने परिवार की और अपने बच्चों का पालन पोषण करने की कोशिश की और उन दौरान उन्होंने महामारी से बच सके और अपने बेटे और अपने बच्चे और अपने परिवार का पालन पोषण कर सके, उस दौरान ऐसा घटना सामने आता है कि उन्हें सब्जी बेचने नहीं दिया जाता है, सिर्फ इसलिए क्योंकि वो एक मुसलमान है। आइए जानते हैं पूरी रिपोर्ट क्या है।
जावेद को सब्जी बेचने से मना किया गया तो उसने अपना नाम संजय रख लिया और उसने नाम संजय इसलिए रखा क्योंकि उसे सब्जी बेचने दिया जाएगा, लेकिन ऐसा हो ना सका क्योंकि कुछ लोगों ने उसकी पहचान आधार कार्ड से कर लिया।
और उसका नाम संजय नहीं बल्कि जावेद पाया गया, इसलिए वह अब सब्जी नहीं बेच सकेगा क्योंकि वह मुसलमान है। बुलंदशहर में ठेलों पर भगवा झंडा लगा दिया गए हैं ताकि हिंदू भगवा झंडे वाले ठेले से ही सब्जी फल खरीदेंगे। ऐसा होने दिया जा रहा है क्योंकि एक सब्जी वाला कह रहा है किसी हिंदू परिषद वाले ने झंडा लगाया है। कोरोना वायरस की यह हिंदू मुस्लिम थ्योरी जानकर दुनिया भी सन्न रह जाएगी, क्योंकि वैज्ञानिक हमारी महानता पर हैरान होंगे कि हमने महामारी को भी हिंदू मुस्लिम में बदल दिया है। इससे भारत का गौरव बढ़ जाएगा। कोरोना वायरस ने यह हलफनामा कब दिया गया कि मैं हिंदू के ठेले से नहीं फैलूंगा और मुसलमान के ठेले से फैलूंगा? आम लोगों को आधार चेक करने का अधिकार आखिर दिया किसने? एक गरीब आदमी को गली में न निकलने देने का कानून कब पास हुआ? कुछ मौलाना की गलती की सज़ा गरीब को क्यों मिल रही है? क्या आप जानते हैं कि भगत सिंह, राजगुरु और अशफाक उल्ला के देश में हमने कब और क्या सोचा था? क्या आपने ये भी सोचा होगा कभी कि जब ऐसी हमारी देश में महामारी फैल रही होगी तो क्या हमारी देश में जितनी भी सब्जियां हैं वो भी हिंदू मुसलमान में बट जाएंगी? मेरी जानकारी में केंद्र या राज्य सरकार की किसी ने भी नफरत के वायरस को रोकने के लिए अब तक कोई कोशिश नहीं की है। पर अफसोस इस बात का है कि इस भयावह स्थिति में भी हमारे इन दिनों कुछ पत्रकारिता की वजह से लोगों में ऐसा दुष्प्रचार फैल रहा है, जिसके चलते लोगों की ये प्रतिक्रियाएं सामने आ रही है। महामारी के दौर में media और सोशल media ने मिलकर नफरतों का ये नायाब तोहफा दिया है।
तो जैसा कि आपने इस रिपोर्ट में देखा और समझा कि जिस तरीके से आज हमारे देश में जो इलेक्ट्रॉनिक media काम करता रहा है वो वाकई में सराहनीय है और आप लोगों को वाकई में ये सुनकर अच्छा लगा होगा कि जो लगातार हिंदू मुस्लिम का कार्ड खेलती हुई ये जो media सामने आती है, जो प्रतिरोज प्रतिदिन आपके दिमाग में जो एक हिंट देने का काम करती है और जो आपके दिमाग में जोड़ देने का काम करती है कि आप हिंदू को समझिए, आप मुस्लिम को समझिए, क्योंकि इसी में ही आपकी भलाई है। वाह, गर्व होता होगा हमारे इस देश के जो जितने भी बड़े डॉक्टर होंगे, जितने बड़े देश विदेश के जो वैज्ञानिक होंगे, वाकई में उनका उनका जो सिर होगा गर्व से ऊंचा होकर कहता होगा कि क्या वाकई में देश में अगर कोरोना जैसी महामारी में लड़ने का काम किया है तो वो भारत देश ने किया है। क्यों? क्योंकि वाकई में इस कोरोना जैसी महामारी में भी जो हिंदी पत्रकारिता है, जो इलेक्ट्रॉनिक media है, जो हमारे देश के पत्रकार हैं, उन्होंने हिंदू मुस्लिम का जो कार्ड खेला है वो वाकई में फिर से उन्होंने मुकाम हासिल कर लिया है। तो जुड़े रहिएगा हमारे साथ, देखते रहिएगा ds4news। धन्यवाद।